दोस्तो नमस्कार मैं मन्नू आपका स्वागत करता हूँ क्रेजी मन्नू मैं दोस्तो एवेंजर से इन गेम से बॉक्स ओफिस पर जिस तूफान की उमीद की जा रही थी विल्कुल बैसा ही तूफान मच गया है ये फिल्म हमारे देश में रिलीज होने वाली सारी भारती फिल्मों को भी पीछे छोड़ कर अभी तक की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली फिल्म बन गई है इस फिल्म ना सिर्फ इंडिया से ही पहले दिन 53.10 करोड रुपे कमाल है और कमाल की बात ये है दोस्तों कि ये फिल्म इंडिया में सिर्फ 845 स्क्रीन्स पर ही रिलीज हुई है जबकि पिछले साल रिलीज हुई बॉलिवूर के सुपरस्टार आमिर खानमिता बच्चन की ठक सौफ हिंदुस्तान ने पहले दिन 52.25 करोड का बिजनिस किया था जो कि अभी तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड था लेकिन उसे भी 5000 स्क्रीन्स मिले थे जबकि Avengers N.GAM को कम स्क्रीन मिले है फिर भी कलेक्शन जाता है के दोसो Avengers Endgame इंडिया में रिलीज होकर पहले दिन की कमाई के माबले में अभी तक की सबसे बड़ी Hollywood फिल्म बन गई है इससे पहले ये Record Avengers Infinity War के नाम था 2018 में रिलीज हुई इस फिल्म का Opening Day कलेक्शन था 31.30 करोड़ अब अगर दुनिया बर में Avengers Endgame की कमाई की बात करें तो ये आकड़ा काफी बड़ा है 46 countries में रिलीज हुई इस फिल्म ने पहले दिन 1403 करोड़ उपे कमा लिए है Endgame सबसे पहले यानि की 24 अपरेल को चीन में रिलीज हुई थी और दोस्तो चीन में पहले दिन की कमाई लगबग 700 करोड़ याने की 100 मिलियन डॉलार हुई थी और दोस्तो ऐसा माना जा रहा है कि Avengers Endgame की Opening Weekend की कमाई इंडिया में 1500 करोड़ के पार और दुनिया बर में 6000 करोड़ के पार पहुँच जाईगी ऐसे में उम्मीद ये जटाई जा रही है कि 200 करोड़ के मेगा बजट में बनी ये फिल्म Endgame अफतार का रिकॉर्ड तोड़कर दुड़कर दुनिया में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनने जा रही है तो दोस्तों क्या आपने Avengers Endgame देखी अगर हां तो कैसी लगी अपनी राकमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और नीचे जो ये रैड़कर सब्सक्राइब बटन वाल आइकन देखरा दोनों पर एकी क्लिक जरूर कर दीजे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और देखते रहे है क्रेजी मन्नू